नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका सुवागत है और रज़र डालते हैं आज की प्रमुक खबरों पर नेपाल में मुरुतक संख्या 4300 के पार कई देशों को भारत से आज नेपाल के भयावा भुकम के बाद अभियाँ भुजन, पानी, बिजली एवं दवाईयों की भारी किल्लत से संकट और गहरा गया है इस बिच देश में भुकम से मरने वालों की संख्या 4300 से पार पहुच गई हलाकि भारत नेपाल में बड़े पिमाने पर राहत एवं बचाव अभियाँ चला रहा है सोमवार रात और मंगलवार सुबह भी यहां भुकम के जटके महसूस किये गए दहशत का आलम यह है कि हजार उनों खुले में रहने को मजबूर है जबकि विदेशी नागरिक अपने देश लोटने का बेसबरी से इंतजार कर रहे है इधर कई देशों ने नेपाल से अपने नागरिकों को बाहर निकालने के लिए भारत से मदद मांगी है नेपाल में यहां बीते 80 वर्षों की सबसे बड़ी प्राकृतिक आपदाओं में से एक है सल्कट से गिरी यहां की सरकार ने अंतराश्टी मदद का आगरह किया है फर्जी है दिल्ली के मंतरी तोमर की डिगरी बियार के एक विश्व विध्याले ने दिल्ली उच्चनयायले को बताया कि दिल्ली के विधी मंतरी जितेंद्र सिंग तोमर का अंतरीम प्रमाणपत्र जाली है और इस सरस्थान के रिकॉर्ड में अस्तित्व में नहीं है तोबर ने इस वेशोविध्याले से विधी की शिक्षा प्राप्त करने का दावा किया है बियार के दिलत माजी भागलपूर वेशोविध्याले ने आदालत के सामने अपनी जाच रिपोर्ट रख कर कहा कि अंतरिम प्रमान पत्र में दिया गया सीरियल नंबर रिकॉर्ड में तोमर की जगह किसी अन्यवेक्ति का नाम दिखाता है भारत पाकिस्तान सीमा पर चोरी हुई बस भारत पाकिस्तान अंतराश्टिय सीमा से लगे जम्मू के आरेस पूरा सेक्टर में उस समय भैका माहोल बन गया जब कुछ अग्यात लोग एक चोकिदार की पिटाई करने के बाद एक नीजी बस चुरा कर ले गए पुलिस अधिकारी के अनुखसार एक नीजी स्कूल के चोकिदार ने बताया कि तीन अग्यात लोग उसके पास आये और कहां कि वे सीमा के उस पार से आये हैं और उठे कुछ खाने के लिए चाहिए जब चोकिदार ने कहां कि उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो उससे रुपयों की मांग की गई बाद में उन लोगों ने उसकी पिटाई की और उसे रस्यों से बानकर स्कूल बस लेकर भाग गए